बीना निम्बू के निम्बू पानी बनाए 5 रुपे में और खुश करे घर पर आये महमानों को तो निम्बू जो है आज कल इतने ज़्यादा महंगे हो गए है 10 रुपे का एक निम्बू आता है और आजकल तो है निम्बू 300 पे किल्लो हो गए है तो अब हम कैसे अफोर्ड करें निम्बू को अगर आपके घर पर 50 लोग आ गए है पचास महमान आपके घर पर आ गए है तो इसके लिए आपको चाहिए 50 निम्बू तो आप 50 निम्बू कैसे लेकर आएंगी क्योंकि इतने ज़्यादा महंगाई जो है बढ़ चुकी है लेकिन मैं आपको बिना निम्बू के ऐसा निम्बू पानी बना कर दिखाऊंगी और सिर्फ नो इंग्रीडेंट का मैं यूज करूंगी जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फाइदेमन होंगे और जो पील आएगी उसको पीन आने के लिए आपको चाहिए जीरा तो आपने जीरा सबसे पहले डाल देना है और इसको आपने रोस्ट करना है जीरे को और वो आपने डाल ली है एक चमबच और आपी जो है इसको हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे और आप मेरे को ये भी बताईए कि आपकी आपकी जो स्ट तो आप जीरे को अच्छे से रोस्ट कर लीजिए, आभी मैं आपको ऐसे next ingredient भी बताऊंगी, जो इसके लिए बहुत जादा फाइदे मज़ है, और हमारी जो पेट होता है, उसके लिए जीरा है बहुत जादा अच्छा होता है, और last night ऐसा main ingredient भी बताऊंगी, जो बिल्कुल निम्बू जासा paste देगा और आपकी सहत को सही रखेगा, तो इसको जो आपने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा हलका हलका जो है आपने इसको रोस्ट कर लेना है, उसके बाद आपने गैस को कर देना है बंद, अच्छे से आप इसको रोस्ट कीजे, इसके बाद आपको क्या लेना है, इतना आप इसके अंदर इसको रखे दाने देजे ताकि अच्छे से रोस्ट हो जाए, उसके बाद आपने डालने है इसके अंदर दो चमच आपने भर कर डालने है चिन्नी के आप जो है अपनी स्वाद अनुसार और भी डाल सकते अगर आप जाता चाहते है जैसे कि कोई कोई जो है मिठा पीता है तो आप जो है थोड़ा सा और इसके अंदर डाल सकते है चीनी उसके बाद आप next ingredient क्या डालना है सबके घरों में जो है यह अब लेबल होता है सब जो है इसको अपने निम्बो पानी में डालते हैं तो वही main ingredient है वो आपने डालना है इस के अंदर एक चमच भरके आपने डालना है इसके अंदर काला नमक अगर काला नमक घर पर नहीं है तो उसका भी मैं आपको एक substitute बताऊंगी तो अगर आपके घर पर काला नमक नहीं है तो आप simple नमक भी जो है एक चमच भरकर इसके अंदर डाल सकते हैं अगर आप दोनों ड पानी है वो और भी ज़्यादा टेस्टी लगे और भी ज़्यादा अच्छा बने तो आपको डालना है इसके अंदर अब दी चमच डालनी है आपने चाट मसाला और अभी आप देखते रहिए कि कितना टेस्टी जो है ये निम्बू पानी बनकर तयार होगा नेक्स्ट इंग्रीडेंट जो है बहुत ही अच्छा इंग्रीडेंट है और ये हर किसी के घर पर होता है तो आपने इसके अंदर डालना है ये है गरम मसाला तो गरम मसाला आपने सिर्फ डालना है एक चुटकी या फिर एक पिंच आपने डालनी है थोड़ी सी बिलकुल वन नहीं डाले हैं चाहे निम्बू कितना भी महंगा क्यों न हो जाए लेकिन आप जो है बिल्कुल भी आप बिल्कुल मत डरिये क्योंकि निम्बू के महंगाई से हमें कोई भी फरक नहीं पड़ेगा उसके बाद आपने डालना है अब चुर पाउडर तो इसको भी जो हम डाल अब आप सोच रहे होंगे कि ये पाउच जो घर पर मतलब जो दुपानों पर मिलते हैं ये जो है कैमिकल से भरपूर होते हैं कैमिकल जो इनके अंदर बहुत ज़्यादा होता है ये दो रुपे का मिलता है और ये निम्बू जो है दस रुपे का मिलता है इसलिए मिलता है क्य कि दोस्तों इसके अंदर निंबू नहीं, इसके अंदर chemicals होते हैं, जो हमारी सेहत को harm कर सकते हैं, जो हमारी सेहत के लिए नुकसान दायक होते हैं, तो ये तो आप बिल्कुल भी बिल्कुल मत पीजियें, लेकिन जो मैं आपको बताऊंगी, वो जो है, बहुत जादा आपके फाइडर मन होगा और टेस्टी होगा, next ingredient आपने इसके अंदर डालनी है, थोड़ी सी काली मिर्च, पीसी होई आपने जो है, एक मतलब आदी वनफोर्थ आपने चमबच के जो आपने डालनी है, मतलब एक चुटकी, उसके बाद आपने डालना है, इसके अंदर भुना जीरा, जो हमने जीरा भुना था, वो जो है, एक चमबच ही हमने जो है, इसके अंदर डाल देना है, इसके जीरा जो है, जीरे से क्या होगा, ये और पर ज्यादा टेस्टी बनेगा, निम्बू पाने से भी ज्यादा टेस्टी ये बनकर आपके सामने आएगा, जितना टेस् डंड़ों भाए दुससे थोड़ा सो जादा उसके आप तो, आप देखते रहे के सिरक्क पानि माई करी आपके सामने तुए त्यार होगा और इतना ज़्यादा ये फाइदे मज़ है इतना ज़्यादा टेस्टी है आप भी बिल्कुल जो इसका टेस्ट है वो बिल्कुल निम्भू पानी जासा दिखाई देगा तो ये पाउडर जो है यहाँ पर बन कर तयार है इसको आपने कैसे यूज़ करना है ये देखिए कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और इस पाउडर को जो आप एंसे दो मीने के लिए स्टोर करके रख सकते है फिर आपने जो है स्वाद अनुसार इसके अंदर डालने है दो चमच अगर ज़्यादा आप निम्भू पानी का टेस्ट चाते है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते है इसका कलर देखना आप बिल्कुल जैसे निम्भू पानी का कलर होता है वैसा जो है इसके बाद आपने इसके अंदर डाल देना है ठंडा पानी यह देखिए कैसे जो है बिल्कुल जैसे निम्भू पानी होता है वैसा जो यह बन कर आ रहा है और इतना अच्छा तेस्ट है, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट है, अभी मैं आपको इसे पीके भी दिखाऊंगी, इसको आपने कर देना है अच्छे से mix, बिल्कुल भी हमने इसके अंदर निम्बू का यूज नहीं करा है, ये निम्बू बिल्कुल ऐसे ही पड़ा है, चाहिए ये कितने भी म अगर पर जुरूर ट्राय कीजिए, धन्यवाद